उसके साथ साथ पेशेट के सरीर और मेंटालिटी का या साथ साथ हम लोगो spiritual का भी ध्यान देना चाहिए उनके spirit का भी ध्यान देना चाहिए उनके spiritual health का भी ध्यान देना चाहिए मतलब अकर patient admit होता है तो उनको बोलना चाहिए कि half faith in God उनको spiritually healthy रखना है उनको भगवान के साथ connect करवाना है वो जो भी religion को वानते हैं वो अकर Christian है तो Jesus Christ के साथ Hindu है तो दुर्गा माता पे या फिर Krishna पे सीव पे ठीक है तो उनके religion के according उनको faith करवाना है अब भगवान पे भारुक सा रखो सब ठीक हो जाएगा spiritually उनको connect करवाना है सिर्फ physical और mind का हमको ध्यान नहीं देना है meeting the client spiritual need can decrease suffering of aid physical and mental being अगर वो भगवान को ध्यान करेंगे या भगवान को याद करेंगे तो उनका जो mentality है वो अपने pain से उनके दर्द से या उनके तकलीफ से थोड़ा बहुत distract हो जाएगा और वो जब powerful या supreme being पे भगवान पे भरोसा करेंगे उनका थोड़ा से distraction होगा तो उनके तकलीफ जो है वो कम होगा और वो जब भगवान पे विस्वास करेंगे तो उनका जो belief system है उनका जो भरोसा है कि भगवान हमको ठीक कर देगा वो belief system के कारण वो ठीक हो जाएगे ठीक है belief सबसे important और सबसे powerful power है मतला हमें लोग सोच ले या विस्वास कर लें उस दीच पे तो वो वैसा ही होगा ठीक है बहुत important factor है अगर patient सोच लेगा जो ठीक होगा तो वो definitely ठीक होगा क्योंकि उसका body के hormones उसके according काम करेंगे उसके सोच के according काम करेंगे ठीक है तो इंप्लेमेंट spiritual care the nurse needs to be skilled in establishing trustworthy nurse patient nurse client relationship अगर हम लोग चाहते हैं उनका spiritually care करना patient का तो हम लोग एक जो nurse है और patient है तो nurse patient relationship जो होता है वो trustworthy means भरोसे के लायक बन के उनका सब problem को सुनना है ठीक है और उस चीज को secret रखना है किसी के साथ बताना नहीं है दूसरे patient के साथ या patient के relatives अगर कोई patient अपने relatives से भी कुछ चीज share नहीं करना जाता है तो एक nurse को वो सब चीज सुन के अपने अंदर रखना है ठीक है दूसरे को उसका problem जो है उनका problem दूसरे nurses को जो उस patient का care नहीं कर रहे है उनके बारे में नहीं बताना है ठीक है जो patient का care कर रहे है उनको पता होना ज़रूरी है लेकिन जो patient को care नहीं कर रहे है उस patient के बारे में उनको नहीं बताना है because the involvement in the meeting of spiritual need in a person for both the nurse and client nurses need to communicate with sensitivity and empathy to have good understanding तो जब पेशेंट से नर्स बात करती हैं तो उनको अच्छे से सेंसिटिवली बात करना चाहिए ऐसे बात करना चाहिए कि वो सब चीज अपना बताए और उसके साथ हम लोगो उनके भरोसा को हम लोगो कायम भी रखना है ताकि वो नेक्स टाइम जब उनको कोई प्रॉबलम हो तो वो सब नर्स से या सब डॉक्टर से अपना प्रॉबलम बता सके अगर हम उनका प्रॉबलम को सब दफ फैलाएंगे या मजाग उडाएंगे या फिर दूसरे पेशन लोग मजाग उडाएंगे उनके प्रॉबलम का many clients have spiritual strength that the nurse can nurture to help them attain or maintain the feeling of spiritual well-being to recover from illness and to face peaceful death तो बहुत ज़रे जो patient रहते हैं वो spiritual health से connect करते हैं spiritual being से भगमान से connect करते हैं और अपने आपको ठीक करने में भी help करते हैं और एक normal और peaceful death के लिए भी अगर वो मरने वाले भी रहते हैं उनका death भी होने बला रहता है तो वो सान्ती से मरते हैं without troubling themselves वो अपने आपको ठीक करते हैं अगर वो spiritually connected हैं तो ऐसा बोलेंगे कि मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ मैं भगमान के पास ही जा रहा हूँ और मैं बहुत safe place में जा रहा हूँ जहांबे में को बहुत सारा प्यार और बहुत सारा protection मिलेगा भगवान से वो spiritually connect होके उनका death होगा ठीक है? वो ऐसे हट बढ़ा के या फिर spiritually unhealthy होके उनका death नहीं होगा अगर वो spiritually connected रहेंगे तो तो एक नर्स को बहुत सारे चीज के बारे में पता होना चाहिए spiritual health और spiritual well-being के बारे में characteristic of spiritual well-being क्या-क्या indication है बही चीज बार बार है डेके क्या-क्या indication है या क्या-क्या गुन होना चाहिए एक इंसान में अपने में सांती रहे compassion with other दूसरों सो भी अच्छे से बात करे reverence of life अपने life को एक gift के तोर पे accept करे gratitude means उनको proud होना चाहिए अपने life पे अपने career पे अपने रहन सहन पे उनको हर चीज पे proud होना चाहिए एक इंसान को appreciation of both unity and diversity ठीक है वो सब चीज का appreciate करे जैसे कि university and diversity का मतलब होता है एकता का भी और विभिनता का भी ठीक है बहुत सारे culture है बहुत सारे religion है उसका भी respect करे और एक हम एक Indian है हम लोग एक nation के है तो उस unity का भी respect करे humor, wisdom humor means उनको उनका humor अच्छा होना चाहिए wisdom means वो wisdom means वो peaceful हो ठीक है generosity means genuine हो अपने साथ वो अपने साथ कुछ गलत ना करे ability to translate the self capacity for unconditional love उनके साथ कोई कुछ भी करे लेकिन क्या हमको change नहीं होना है तो वो इंसान unconditional love दे सके किसी को वो indication है spiritually healthy होनेगा ठीक है now what are the spiritual need spiritual need means हमको क्या क्या spiritually चाहिए हम क्यूं भगवान से prayer करते हैं हम क्यूं भगवान के पह जाते हैं हम क्यूं भगवान पे believe करते हैं need of love क्यूंकि हमको प्यार चाहिए हमको आसा चाहिए मतलब एक hope hope क्या है सबसे powerful thing है जब तक हम लोग किसी पर hope नहीं करेंगे for example exam देने वाले हैं तो जब तक हम लोग hope नहीं करेंगे कि मैं pass हो जाओंगी तब तक हम लोग पढ़ नहीं सकते हैं पढ़ेंगे नहीं तो मतलब hope नहीं करेंगे कोई बोल देगा कि failure होने वाले हो तो बिना आसा के हम लोग पढ़ेंगे क्या नहीं नीड टू ट्रस्ट हमको भगवान पर ट्रस्ट होना चाहिए ठीक है जब हम ट्रस्ट करेंगे तब हम महनत करेंगे और उस काम को करेंगे need for forgiveness need for forgiveness means हम को दूसरे को क्यों forgive करना है ताकि हम अंदर से खुश रहे ताकि हम अंदर से peaceful रहे, हमारे खुद के अंदर दूविदा ना हो, हम खुद गुसे में ना हो, मतलब परेशान ना हो कि कोई हमको hurt कर दिया, ठीक है पूरी लाइफ हम एक चीज को लेके परेशान नहीं हो सकते कि कोई हमको hurt किया इससे अच्छा है कि आप उसको forgive कर दो उसको छोड़ दो, खुद भी सांती से रहो और उस इंसामने वाले इंसान को भी forgive कर दो, क्योंकि हम इंसान है, हमसे गल्ती होता है तो forgiving is the biggest gift ठीक है, बहुत बड़ा gift है जो आप किसी को दे सकते हो आप अगर forgiveness दे सकते हो that means you are not selfish एक indication है कि आप selfish नहीं हो जब life में इंसान कुछ भी दे सकता है सिवाए forgiveness के और जिस दिन forgiveness किसी को forgive कर देता है इंसान या माफ कर देता है that means वो selfish नहीं है ठीक है need to be respected Bible में लिखा हुआ है आप जितना लोगों को forgive करोगे उतना भगवान आपको forgive करेगा आप जितना भी गल्ती करो आप दुसरे को forgive करोगे तो भगवान आपको forgive करेगा need to be respected and valued need for dignity हम अपने self-respect के लिए spiritually healthy रहना चाते है for example अगर हम लोग दुसरे से बात कर रहे है उनसे जगड़ा करेंगे ठीक है उनसे अच्छे से बात नहीं करेंगे हम खुद के अंदर दो दूवीधा के अंदर रहेंगे मतलब हमेशा गुस्ता हमेशा चिट-चिड़ापन वो क्या है socially unacceptable behavior है मतलब हमारे जो society है हमारे जो आसपास के लोग है वो हमको accept हमारे इस behavior को accept नहीं करेंगे अगर वो हमारे इस behavior को accept नहीं करेंगे तो क्या वो हमको इज़द देंगे क्या वो हमको respect करेंगे नहीं ठीक है तो अपने self-respect के लिए साथ भी सांती से रहना है और एक good connection, interconnection के साथ रहना है, ठीक है, need for value, need for creativity, need to be connected with God or supreme power, और हमेशा हमको किसी पे भगवान पर विस्वास करना कभी गलत नहीं हो सकता, क्योंकि क्या है, हम किसी पे भरोसा कर रहे हैं, किसी पे believe कर रहे हैं, तो हमारा जो believing, भगवान हो ना हो, ल for example, मैं 100% believe करती हूँ कि कुछ ना कुछ भगवान life में सही करेंगे, अच्छा ही करेंगे, तो ये belief अगर ऐसा रहेगा, तो उसके according, मैं बिना pressure के काम करूँगी, और बिना pressure के कोई काम होता है, तो वो definitely success मिलता है वहाँ पे, बिना pressure के कोई काम होता है तो, ठीक है, बिना pressure क और full belief के साथ, किसी पे अगर हम लोग पूरा belief करके, बिना pressure के हम लोग अगर पढ़ते हैं, तो definitely बहुत अच्छा result आएगा, तो एक indication है, spiritually healthy, ये हमारा एक need है, हमारा जरूरत है भगवान से, या supreme being से, या इस universe से, need to be connected with the God and supreme power and being rather than oneself, हम जितना भगवान पे विस्वास करते ठीक है, तभी कुछ होगा, need to belong to a community, sense of purpose, और हमको अच्छा इसलिए रहना है, इसलिए spiritually healthy रहना है, अगर हम लोग दुसरे के साथ प्यार से बात करेंगे, तो क्या है, उनको हमारी जरूरत होगी, हमारी जो community है, उनको हमारी जरूरत होगी, तो इसलिए spiritually, ये हमारा spiritual need है, ठ community के लोग, environment के लोग हम से अच्छे से बात करें, now sense of purpose, sense of purpose मिस, बहुत सारे purpose है, जिसके कारण हम लोग चाहते हैं, हम लोग इस यूनिवर्स से चाहते हैं, इस पूरे ब्रह्मान से हम लोग बहुत सारा खीच, बहुत सारा purpose है, हमको बहुत सारा लेना है, इसलिए spiritually, ये सब हमको पहले देना पड़ेगा पूरी यूनिवर्स को, उसके बाद ही हमको return में बहुत कुछ मिलेगा, ठीक है, तो overall spiritual healthy रहने का मतलब ये है कि बिना attention के रहना, और सब पर trust करना, community पर trust करना, लोगों पर trust करना, स्वार्थी नहीं होना, ये सब indication है, और ये सब गुन है spiritually healthy रह के थैंक यू